mobile gyan Hindi में आपका स्वागत है। हम आपके लेकर आ गए फिर एक unboxing Redmi 12 5G। Redmi 12 5G काफी अच्छा फोन है, आप इसको खरीद सकते हैं। बारह, ग्यारह, बारह हजार रुपए में ये आ जाता है। चार जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज। रेडमी वालों ने काफी अच्छा काम किया है। ग्लास बॉडी वगैरह के साथ आपको मिल जाता है और यूएफएस 2.2 की स्टोरेज वगैरह भी काफी अच्छी चीज मिल जाती है। आप पूरा वीडियो देखिए, लास्ट में देखिए इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, मुद्दे की बात। आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों से शेयर की भी कीजिए। क्या हम आपके लिए ऐसे वीडियो देते रहेंगे और हम आपको ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं।
चलिए शुरू करते हैं। ये रहा हमारा बॉक्स Redmi 12 5G, आप ये देख सकते हैं। और ये मैंने खुलवा के ले लिया ये आप खुला हुआ तो आप समझ सकते हैं कि ये मैंने मैंने नहीं लिया है, कोरियर बाय से घर में लिया गया है। और इसमें स्नैपड्रैगन का फोर जेन टू आप ये देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर फोर जेन टू। और इसका स्क्रीन का साइज काफ़ी बड़ा है, फुल एच डी है, seven point six point seven nine inch screen, यानी कि काफ़ी बड़ा है। और I P, वो I P fifty three rating भी है इसमें, आप ये देख सकते हैं। और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, टू पॉइंट टू स्टोरेज है, नाइन्टी हर्ट्ज डिस्प्ले है, बाईस वाट का चार्जिंग, लेकिन अठारह वाट ही चार्ज सपोर्ट करता है आप। और पचास का ए आई कैमरा, आठ का फ्रंट कैमरा है इसमें, आप ये देख सकते हैं। और मैंने जो मंगाया हुआ है चार एक सौ अट्ठाईस मंगाया हुआ, आप ये देख सकते हैं। मैन्युफैक्चर जो, जो है सात दो हज़ार तेईस का है, आप ये देख सकते हैं। और सोलह हज़ार रुपये एम आर पी लिखा हुआ है, फिलहाल बारह हज़ार रुपये में बिक रहा है, आप ये देख सकते हैं। चलिए अनबॉक्स करते हैं। ये रहा हमारा बॉक्स, ये देखिए, ये हमारा रहा डिवाइस, आप ये देख सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में, हम आ जाते हैं इसकी तरफ। और एक बेसिक सा नॉर्मल सा जो पहले टाइम में देते थे वैसे ही है ये, इसका यूज़र मैनुअल। और ये बैक कवर आप ये देख सकते हैं। बैक कवर देखते ही मुझे काफ़ी बड़ा फीलिंग हो रहा है। और बैक कवर ट्रांसपेरेंट है, लेकिन थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का है, लेकिन ट्रांसपेरेंट है, आप ये देख सकते हैं। और इसमें ये सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखिए बाईस वाट का चार्जिंग है, आप ये देख सकते हैं, पर अठारह वाट ही सपोर्ट करता है, आप ये देख सकते हैं। और A to C type cable है, आप ये देख सकते हैं, A to C type cable है, ये देखिए A to C type cable है। बस इसी में यही कंटेंट आता है, बाकी और इसमें कुछ नहीं आता। इसको रखते हैं साइड में, हम आ जाते हैं अपने डिवाइस की तरफ। ये देखिए, ये जो मैंने मंगवाया है ये सिल्वर कलर मंगवाया है, फिनिशिंग तो काफ़ी अच्छी दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। और ये ग्लास बॉडी है, आगे भी ग्लास है और पीछे भी ग्लास है, ऐसा नहीं कि पीछे प्लास्टिक है और आगे ग्लास, लेकिन डिज़ाइन काफ़ी अच्छा दिख रहा है, ये आप देख सकते हैं। शायद आपके उसमें कैमरे में ना दिख रहा हो डिस्प्ले पे, लेकिन डिज़ाइन काफ़ी अच्छा। और ये रिंग जो दिया हुआ है सिल्वर की, और ये रिंग दिया हुआ है, ये काफ़ी अच्छा फिनिशिंग दे रहा है आपको। मैं हम नज़दीक से दिखा देते हैं, ये देखिए, आप शायद देख सकते हैं, ये देखिए, ये देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और बॉक्सी डिजाइन है, आप इधर देख सकते हैं। जब तक इसको मैं चालू कर देता हूँ तब तक कि आपको ऑल रिव्यू दे देता हूँ।
ये चालू हो गया है। ये आप देखिए, इस प्राइस में आईआर ब्लास्टर भी आ गया है। आप ये देख सकते हैं आईआर ब्लास्टर है और हेडफोन का गड्ढा भी मिल जाता है। हेडफोन गड्ढा बजट फ़ोनों में तो मिल जाता है खैर। और ये आईआर ब्लास्टर इधर देख सकते हैं, ये वॉल्यूम रॉकर है। इधर इससे ये मालूम पड़ता है कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं है, क्योंकि आईपीएस डिस्प्ले है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आ भी नहीं सकता। ये साइड फिंगरप्रिंट है, ये स्पीकर ग्रिल है और ये चार्जिंग पोर्ट है और ये माइक्रोफोन है और इधर सिम इजेक्टेड टूल है। हम आपको दिखा देते हैं कि सिम इसमें कौन सा लगेगा। ये देख सकते हैं हाइब्रिड सिम स्लॉट है। आप दो सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड नहीं या एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हैं। चलिए हमारा ये फ़ोन 14 पे जो है, मी आई 14 पे जो है दिखाने लगा, लेकिन बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये ग्लास बॉडी आप ये देख सकते हैं और ये फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है और ये देख सकते हैं जैसा जैसा कलर का वो घुमाएंगे वैसा वैसा कलर चेंज होगा, ये देख सकते हैं आप। और काफ़ी अच्छा पकड़ने में भी काफ़ी अच्छा और डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है। और हाँ, आप ये बेजल देख लीजिए, आप ये बेजल देख सकते हैं। फिलहाल जितना बेजल आईपीएस में होता है उतना बेजल नहीं, और इधर भी उतना बेजल नहीं है। बेजल हैं लेकिन काफ़ी मतलब आईपीएस के हिसाब से काफ़ी कम है, आप ये देख सकते हैं। लेकिन बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप ये देख सकते हैं, पकड़ सकते हो। स्क्रीन का साइज भी काफ़ी बड़ा है, फुल एच डी डिस्प्ले है, स्क्रीन का साइज भी काफ़ी बड़ा है और इस बजट में आईआर ब्लास्टर भी मिल जाता है, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन स्पीकर सिंगल ही है, डबल स्पीकर नहीं है। चलिए हम इसको सेटअप करके फिर आपके सामने मिलते हैं, लाते हैं कि इसमें क्या कमियां हैं, क्या खूबियां हैं। और five G, five G carrier aggregation के साथ सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। हम आपको पूरा टेस्ट करके हम इसको बताएंगे। फिलहाल अभी तो मैं आपको थोड़ा सा हैंड्स ऑन दे दूंगा फिलहाल, उसके बाद मैं आपको सब्सक्राइब करके रखें, हम आपको पूरी इसकी डिटेल बताएंगे। प्राइमरी फ़ोन की तरह इसको यूज करेंगे क्योंकि एक बजट फ़ोन है, इसको प्राइमरी फ़ोन यूज करने के बाद ही लोगों को सोल्यूशन देना चाहिए कि ये फ़ोन अच्छा है या नहीं है। फिलहाल प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है और डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छा दिख रही है, अच्छी दिख रही है, आप ये देख सकते हैं। बेस्ट क्वालिटी हमको अच्छी दिख रही है, ऐसा नहीं है कि मतलब कोई एक चीप क्वालिटी का है। प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो प्राइस के हिसाब से डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है रेडमी वालों ने, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है। चलिए सेटअप करके फिर मिलते हैं। चलिए हम सेटअप कर कर आ गए हैं। आप ये देख सकते हैं इसकी ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा है, 550 नेट्स है, साढ़े पाँच सौ नेट्स है। इंडोर में आउटडोर में आपको कहीं भी दिक्कत नहीं होगी इसको चलाने फिराने में। बाकी ऑल रिव्यू तो आपको मैं दे ही चुका हूँ, लेकिन फ़िलहाल डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनाया है रेडमी वालों ने। हम आ जाते हैं आपके अबाउट फ़ोन में आ जाते हैं। अबाउट फ़ोन आप देख सकते हैं, अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो मी you आई 14 चल रहा है, आप ये देख सकते हैं। और एंड्रॉयड 13 पे चल आया हुआ, आप ये देख सकते हैं एंड्रॉयड 13 पे आया हुआ है।
ये देखिए एंड्रॉयड थर्टीन पे चल रहा है ये। और सिक्योरिटी पैच आप देख देख सकते हैं कि जून 2023, एक जून का 2023 वो सिक्योरिटी पैच है। और ये अपडेट इसमें कुछ अभी अपडेट नहीं आया हुआ है फिलहाल। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ ये है कि ये देखिए मी आई डायलर है। आप इसमें गूगल अंटी बताएंगे नहीं कि मतलब आपका कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। सबसे अच्छा मी आई डायलर है। सबसे बेस्ट चीज़ तो मुझे यही लगता है कि मी आई डायलर होना चाहिए अपनी अपनी कंपनी का। सपोज जैसे कि रियलमी वालों ने ओ डायलर देते हैं तो रियलमी, आईकू और वीवो और वन प्लस यूज कर सकते हैं। वैसे अब इन्होंने भी अपना डायलर देने लगे हैं, गूगल डायलर अब नहीं है इसमें, आप ये देख सकते हैं गूगल डायलर नहीं है। और चलने फिरने में काफ़ी अच्छा फास्ट फ़ोन है। नाइन्टी हर्ट्ज डिस्प्ले है। जो सिक्सटी हर्ट्ज डिस्प्ले चलाए होंगे उनके लिए नाइन्टी हर्ट्ज डिस्प्ले काफ़ी अच्छा लगेगा। जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले चला चुके हैं तो उनको थोड़ा सा हो सकता है थोड़ा सा लगे कि हाँ वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले होना चाहिए। फ्रंट कैमरा आठ मेगापिक्सल है, बैक कैमरा पचास मेगापिक्सल, एक लेंस एक नॉर्मल डेप्थ सेंसर के लिए दिया हुआ और इसी कैमरा के उसमें जो है फ्लैश लाइट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। चलिए हम पहले हम आपको स्पीकर सुना देते हैं। स्पीकर काफ़ी सिंगल स्पीकर है लेकिन काफ़ी अच्छा स्पीकर, आपको दिक्कत नहीं आएगी इसमें। ये देखिए आपको दिक्कत नहीं आएगी, डिसेंट सा स्पीकर है जो सिंगल स्पीकर में आज के टाइम पे जो मिलते हैं। ये देखिए, ये देखिए स्पीकर ठीक ठाक है, एक डिसेंट सा स्पीकर है, कोई आपको शिकायत नहीं होगी सिंगल स्पीकर के हिसाब से। और फुल एच डी कंटेंट आप ये देख सकते हैं। कंटेंट इसका स्क्रीन साइज काफ़ी बड़ा है, आप ये देख सकते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा स्पीकर आप ये देख सकते हैं और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दिख रही है, आप ये देख सकते हैं। चलिए हम कैमरा आपको टेस्ट करा देते हैं, थोड़ा सा इस, इसको थोड़ा सा कम स्लो कर देते हैं, हम कैमरा टेस्ट करा देते हैं। देखिए थोड़ा सा लोडवेयर है, आप लिख पर इनको उड़ा सकते हैं। ये देखिए आप इनको उड़ा सकते हैं, थोड़ा सा लोडवेयर है जो आप इसको, जो आपको समझ में नहीं आए तो आप वो जो है उसको डिलीट मार सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, ये देखिए अभी वाईफाई पे चल रहा है, अभी मैं इसको जो है फाइव जी पे चलाता हूँ और ये देखिए फाइव जी तुरंत ही काम कर लिया, ये देखिए। और फाइव जी कैरियर एग्रीगेशन के साथ भी ये आप ये देखिए, ये बहुत सारे फ़ोन में महंगे महंगे फ़ोन में जो है ये फाइव जी कैरियर एग्रीगेशन के साथ में नहीं आता है। फाइव जी प्लस जैसे फोर जी प्लस बन के आता है वैसे फाइव जी प्लस भी इसमें बन के आता है। ये देखिए एम आई रेडमी में और पोको में एक यही अच्छा ही है। मेरे पास पोको एफ फोर था और रेडमी नोट ट्वेल्व प्रो भी मैंने यूज़ किया, उसमें फाइव जी कैरियर एग्रीगेशन के साथ ये देख सकते हैं आप फाइव जी प्लस बन के आता है। तो ये काफ़ी अच्छा स्पीड मिलता है। और इसमें वाईफाई भी देखिए वीओ वाईफाई आता है, आप ये देखिए वीओ वाईफाई। बाकी में अभी देखिए, देख सकते हैं अभी इसमें जैसे कि वाईफाई कनेक्ट है, सिर्फ ओनली वाईफाई, आप ये देख सकते हैं ओनली वाईफाई है। इसमें वीओ वाईफाई भी बन के आता है, आप ये देख सकते हैं। एक बजट फ़ोन में ये सब होना काफ़ी अच्छी बात है कि इसमें आपको कॉल क्वालिटी, कैरियर एग्रीगेशन, बाकी वाईफाई में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये काफ़ी अच्छा रेडमी वालों ने काम किया है और डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। हम आपको बैक कवर भी चढ़ा के दिखा देते हैं। ये देखिए बैक कवर चढ़ा दिया है, ये देखिए बैक कवर चढ़ा दिया है और फ़ोन आपको कंफर्टेबल लगेगा कि हाँ फ़ोन है, काफ़ी अच्छा फ़ोन है। डिज़ाइन भी काफ़ी लेके चलेंगे तो लगेगा कि हाँ आप फ़ोन लेके चल रहे हैं। आपको ऐसा फीलिंग नहीं होगा कि ये दस ग्यारह हज़ार रुपये का, बारह हज़ार रुपये का फ़ोन है। आपको ऐसा लगेगा कि काफ़ी महंगा फ़ोन आप यूज कर रहे हैं। चलिए हम आपको वज़न करके दिखा देते हैं कि इसका वेट कितना है। आप ये देख सकते हैं, थोड़ा सा साइड में कर देता ताकि आपको दिखे। 201 ग्राम है, आप ये देख सकते हैं। और इसको रख देंगे तो 225 ग्राम हो जाता है और इसको हटा देंगे तो 201 ग्राम हो जाता है। आप इसको देख सकते हैं, आपको शायद से दिख रहा होगा। ये देखिए साइड में रखेंगे तो शायद से आपको दिखे। ये देखिए, और ये देख लेंगे तो 225 ग्राम है। तो वेट भी काफ़ी अच्छा इन्होंने मेंशन किया हुआ है, वो काफ़ी अच्छा वेट भी दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। ये हम आपको फिंगरप्रिंट टेस्ट करा देते हैं। ये देखिए फटाफट खुलता है, ये देखिए, ये देखिए फटाफट खुलता है, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी फिंगरप्रिंट वगैरह में। हम आपको फेस लॉक भी दिखा देते हैं। ये देखिए तुरंत खुलता है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए फटाफट खुलता है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी फेस लॉक में भी। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मतलब कभी थोड़ा सा ये लाइट जल रही मेरे उधर, तो इसकी वजह से हो सकता है कि कुछ थोड़ा सा कैमरा जो है ये देख सकते हो। और बाकी दोनों काफ़ी फास्ट है, आप ये देख सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और साइड फिंगरप्रिंट में ये अच्छा होता है कि आप ये देखिए तुरंत ही दबाएंगे और तुरंत ही खोल सकते हैं। ये देखिए तुरंत ही दबाएंगे तुरंत ही खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट में ये दिक्कत आती है कि जैसे ही मैंने दबाया लॉक किया तो इसमें मुझे एक सेकंड इंतजार करना पड़ता है। ये थोड़ा सा इन डिस्प्ले में फिंगरप्रिंट में ये दिक्कत आती है। ये देखिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ता है, कोई भी डिस्प्ले हो तो उसमें जो है इन डिस्प्ले फिंगर में थोड़ा इंतजार करना पड़ता है। पर साइड में कोई दिक्कत नहीं होती है, साइड फिंगरप्रिंट काफ़ी अच्छा होता है। वो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट जो है वो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन साइड जो फिंगरप्रिंट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। हमारा सोल्यूशन यही है कि आप साइड फिंगरप्रिंट लेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।
ये हम camera टेस्ट करा देते हैं। ये देखिए camera है, ये देखिए काफ़ी अच्छा camera, आप ये देख सकते हैं। ये देखिए camera की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पर फिलहाल डिसेंट है। इस प्राइस में camera डिसेंट है। आप जो है प्राइस के हिसाब से जस्टिफाई करना। अब ये नहीं कि बीस हज़ार वाले को जो है इसमें इससे कंप्रोमाइज़ करेंगे। प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा camera है, उसमें कोई आपको शिकायत नहीं होगी। आप दस बारह पंद्रह हज़ार वाले तक भी कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। फिलहाल camera ठीक ठाक है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और फ्रंट camera भी आप देख सकते हैं, ये देखिए फ्रंट camera भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई वो नहीं है। आप ये देख सकते हैं फ्रंट camera भी काफ़ी अच्छा है, उसमें आपको शिकायत नहीं है। आठ मेगापिक्सल फ्रंट camera है फिलहाल, पर आप जो है प्राइस के हिसाब से जस्टिफाई करना, आठ मेगापिक्सल के हिसाब से आप ये समझ, ये जान लीजिए आप, camera में आपको कोई शिकायत नहीं आएगी, पर प्राइस के हिसाब से। करते हैं मुद्दे की बात। मुद्दे की बात ये है कि फ़ोन बारह हज़ार में चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस G B storage, five G, five G carrier aggregation, WiFi, Vivo WiFi network की कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है और इसमें जो display full H D display है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो आप इसको बारह हज़ार में आप ले सकते हैं, आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। इस आपको कोई शिकायत नहीं आएगी, आप इसको ख़रीद सकते हैं। मैं तो सोल्यूशन अपना दूंगा कि आप इसको ही ख़रीदें, फोर जी मत ख़रीदें, फोर फाइव जी आप सीधा ख़रीदें, क्योंकि आप जैसे दस हज़ार नौ हज़ार में आप फोर जी ख़रीद रहे हैं तो हज़ार दो हज़ार मिला के आप फाइव जी खरीदिए, क्योंकि आगे ट्रेंड फाइव जी का ही आने वाला है। फोर जी का ट्रेंड धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, तो आप फोर जी में मत जाएं, फाइव जी खरीदें। पहले क्या है कि पंद्रह के ऊपर आते थे फाइव जी, सोलह सत्रह में आते थे, तो भी थोड़ा सा दिक्कत होती है किसी को रिक्वायरमेंट करना, पर अभी इसको रिक्वायरमेंट कर सकता हूँ कि, कि आप जो है इसको ख़रीद सकते हैं। या अगर आपके पास बैंक हो तो ग्यारह हज़ार में, बैंक आपके पास नहीं है तो बारह हज़ार में आप इसको ख़रीद सकते हैं। फ़ोन रेडमी वालों ने काफ़ी अच्छा लॉन्च किया है और ग्लास बॉडी भी दे दिया है, फुल एच डी display भी दे दिया है, फाइव जी भी दे दिया है, camera भी ठीक ठाक डिसेंट सा दे दिया है और चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, स्टोरेज जो है टू पॉइंट टू की स्टोरेज है और D D R four X RAM है। आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। और मी डायलर आप देख सकते हैं, मी डायलर आप मिल जाएगा, गूगल डायलर भी नहीं मिलेगा कि आपको कॉल रिकॉर्डिंग में कोई दिक्कत होगी। तो हमारा सोल्यूशन यही है कि आप इसको ख़रीद सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। चलिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए और हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे।